जय हिंद साथियों, स्वागत है फिर से आपका नए वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं क्योंकि जो है Railway की अप्रेंटिसशिप आई हुई है, उसी से रिलेटेड हम बात करने जा रहे हैं। क्योंकि ऐसा होता है कि कोई भी वैकेंसी आती है तो उसका जो है एक नियमावली जारी होती है, नोटिस जारी होती है, इमीडिएट नोटिस होती है कि वैकेंसी आने के पहले जो है नोटिस होती, वही नोटिस जारी हुई है, उसी को लेकर जो है आपको क्लियर करेंगे कि कौन सी वैकेंसी है, क्या-क्या यानी कि एज लिमिट क्या एलिजिबल रहने वाली है और उसके बाद जो है कौन-कौन से कैंडिडेट इसमें एलिजिबल रहने वाले हैं। तो जो है आपका टाइम वेस्ट न करते हुए आगे बढ़ते हैं। एक चीज़ और आपको क्लियर करते हैं, जैसे आपको पता है कि चैनल पे जो है आईटीआई से रिलेटेड हम वीडियो बनाते हैं। जैसे अभी हम बात करें ग्रुप डी हो गई या जो है एएलपी टेक्नीशियन की वैकेंसी आने वाली है, तो उसी से रिलेटेड जैसी ही वैकेंसी आती है तो हम आपको इन्फॉर्म करते हैं। तो जो है आपको लगता है तो वीडियो अच्छे लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अब जो है हम बात कर लेते हैं, क्योंकि जो है ये वैकेंसी आरपीएफ की है, Railway की तहत जो है आरपीएफ की वैकेंसी है। इसमें जो है क्या-क्या एज लिमिट रहने वाली है वो आपको दिखाते हैं। इसका जो है ऑफिशियल जो नोटिस है, जो जारी हुआ है नोटिस, वो हमारे टेलीग्राम whatsapp group में डाल देंगे, जिसका लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जो है क्लिक करके आप क्या करिएगा, आप ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन करने का कोई ऐसा चार्ज नहीं है कि हाँ जो है यानी कि जो मेंबरशिप के कैंडिडेट हैं वही ज्वाइन कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप टेलीग्राम में नॉर्मली जाइए, वहाँ पे सर्च करिए Saurabh ITI और उसके बाद जो है उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। ये जो है हमारा ऑफिशियल जो नोटिस है वो जारी हुआ है। यहाँ आप देख सकते हैं भारत सरकार लिखा हुआ है और रेल मंत्रालय यानी government of India ministry of railways. ये Railway बोर्ड की तरफ से आप यहाँ पे डेट भी देख लीजिए, दो एक दो हज़ार चौबीस का ये नोटिस है। यानी कि बात करें तो 2 जनवरी 2024 का ये नोटिफिकेशन रहने वाला है। ये जो है कांस्टेबल और सब इंस्पेक्टर के लिए वैकेंसी रहने वाली, कितनी वैकेंसी है ये चीज़ आपको हम बता देते हैं। लगभग इसमें जो है 2000 वैकेंसी कांस्टेबल की रहने वाली है और उसके बाद एसआई की वैकेंसी जो है 250 रहने वाली। इसमें जो है नंबर ऑफ वैकेंसी चेंज हो, होंगी। इसमें एक चीज़ और आपको क्लियर करें, जो एक्स सर्विस मैन है उनको 10% रिजर्व सीटें रहेंगी और उसके बाद जो है 15% ओनली फॉर जो है वुमेन्स के लिए इसमें रिजर्व रहेंगी सीट। आगे बात कर लेते हैं एज लिमिट की बात करें तो इसमें एज लिमिट सबसे पहले सब इंस्पेक्टर की बात करें तो मिनिमम जो है 20 और उसके बाद मैक्सिमम 25 रहने वाली है। इसमें जो है एज लिमिट की छूट की बात करें तो ओबीसी की आपको पता है कि 3 साल की छूट मिलती है और उसके बाद जो है एससी एसटी कैंडिडेट के लिए इसमें जो है 5 साल के लिए छूट मिलती है। जैसे बात करें अभी क्या हुआ है, यूपीपी में 3 साल के लिए छूट मिली है सभी कैंडिडेट के लिए, वो ऐसा इसमें नहीं है, इसमें छूट किसी को नहीं मिली है। हमको ये लगता है जैसे ग्रुप डी और उसके बाद जो है एएलपी वगैरह की भी वैकेंसी आएंगी तो उसमें ये रहने वाला है कि उसमें भी कोई एज में छूट नहीं मिलने वाली है। कांस्टेबल की बात करें तो कांस्टेबल में मिनिमम 18 इयर्स और उसके बाद मैक्सिमम 25 ईयर रहने वाली है। ओबीसी एसटी के लिए आपको पता ही है कि ओबीसी के लिए तीन साल और एसटी के लिए एससी एसटी के लिए पाँच साल की छूट मिलती है। आगे बात कर लेते हैं, आगे बात करें तो इसमें जो है फ़िज़िकल मेजरमेंट होगा तो उसमें जो है, इसमें मेजरमेंट की बात करें फ़िज़िकल मेजरमेंट की तो ओबीसी और जनरल के कैंडिडेट के लिए पहले हाइट की बात कर लेते हैं। मेल को जो है एक सौ पैंसठ हाइट रहनी चाहिए और उसके बाद जो है सेंटीमीटर फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन। और उसके बाद चेस्ट की बात करें तो इसमें जो है आपका ओनली फॉर मेल के लिए है कि अस्सी और फुलाने के बाद जो है आपकी पचासी होनी चाहिए। एस सी एस टी के लिए हाइट 160 और उसके बाद एस टी एस टी की जो फीमेल है उनको जो है एक सौ बावन। और उसके बाद जो है फीमेल मेल के लिए ये चेस्ट रहेगा छिहत्तर पॉइंट दो और उसके बाद जो फुलाने के बाद इक्यासी पॉइंट दो ये वो आपका हो जाना चाहिए चेस्ट। आगे बात कर लेते हैं, आगे बात करते हैं कि आगे बात कर लेते हैं हम फीस की। फीस की बात करें तो मिनिमम इसमें लगभग हम बात करें तो पाँच पाँच सौ रुपये आपकी फ़ीस रहेगी और उसके बाद जो है इसमें जैसे ही आप एग्ज़ाम में बैठते हैं, एग्ज़ाम में बैठने के बाद आपका एग्ज़ाम हो जाता है तो उसके बाद सौ रुपये काट के आपके चार सौ रुपये आपको वो रिटर्न कर दिए जाएँगे। ये चीज़ है, चार सौ रुपये आपको रिटर्न कर दिए जाएँगे। और उसके बाद जो है अभी अप्लाई करने का कोई लिंक नहीं आया है, यानी कि जो है अभी कोई वैकेंसी प्रॉपर नहीं निकली है कि इस डेट से इस डेट तक आपका फॉर्म अप्लाई होगा। ये चीज़ आपको क्लियर कर देते हैं। इस अभी जो है केवल यानी कि नियमावली जारी हुई है, नोटिस जारी हुई है, वो सारी चीज़ें। इसमें जो है आपका सीबीटी एग्ज़ाम होगा, सीबीटी एग्ज़ाम के बाद फिजिकल होगा और उसके बाद आपकी यानी कि ज्वाइनिंग तक की प्रोसेस रहता है। सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल की बात करें तो लगभग जो है आपके 90 मिनट मिलेंगे और उसके 120 क्वेश्चन रहेंगे। इसमें बात करें तो जनरल अवेयरनेस के 50-50 क्वेश्चन और उसके बाद जो है अर्थमेटिक के 35 और उसके बाद यानी कि इंजीनियर रीजनिंग की बात करें तो 35 क्वेश्चन इसमें रहने वाले हैं। आपका जो है इसमें सीबीटी एग्ज़ाम होगा, सीबीटी एग्ज़ाम के पीईटी होगा यानी कि फिजिकल, और उसके बाद जो है आपका कॉल लेटर जारी हो जाएगा। ये जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में बात करें तो Instagram, टेलीग्राम और उसके बाद जो है whatsapp group का लिंक दिया हुआ है, आप उसको जो है ज्वाइन कर सकते हैं। तीनों का लिंक जो है ज्वाइन करने का नीचे दिया गया है, वहाँ से आप नॉर्मली ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।